ओम नारायण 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 नारायण। सब मित्रों को राम राम, सबका स्वागत है दोस्तों। कैसे हैं आप सब? तो दोस्तों अभी हम Inside Out 1 और 2 इन दोनों ही फिल्मों का एक साथ में Review करने वाले हैं। इसका जो सेकंड पार्ट है वो पिछले हफ्ते यानी 14 जून को वर्ल्ड वाइड रिलीज हुआ था। भारत में उसे हिंदी में भी डब करके रिलीज़ किया गया है। अभी भी कुछ जगहों पर थिएटर में ये फिल्म चल रही होगी। मैंने पिछले सप्ताह इसे देख लिया था परंतु Review नहीं कर पाया था। आ, जो इसका पहला पार्ट है वो भी जून में ही 2015 में रिलीज़ हुआ था। पता नहीं किस कारण से पर मैं तब इसे देख नहीं पाया था। अभी सेकंड पार्ट रिलीज़ होने से 2 या 3 दिन पहले ही मैंने इसके फर्स्ट पार्ट को देखा था। तो लगभग जैसे कि मैं कहानी कंटिन्यू कर रहा हूँ ऐसा ही मुझे लगा जब मैं इसके सेकंड पार्ट को देख रहा था। मुझे पर्सनली इस फिल्म का या फिल्म सीरीज़ का जो बेसिक कंसेप्ट है, जो थीम है, वो बहुत बहुत ज़्यादा पसंद आई। देखिए, हमारा जो वेदांत दर्शन है वो क्या कहता है कि मन में उठने वाली जो वृत्तियाँ है, चाहे वो वृत्ति कोई भी हो, सुख हो, दुख हो, लाभ हो, हानि हो, मान हो, अपमान हो, काम हो, क्रोध हो, लोभ, मोह, मद, मत्सर, कोई भी वृत्ति क्यों ना हो, वो वृत्तियां हम नहीं हैं। हम उन वृत्तियों के दृष्टा चैतन्य अमर आत्म तत्व है। ये शरीर, ये मन, ये बुद्धि, ये चित्त, ये अहंकार, ये विचार, ये वृत्तियां हम नहीं हैं, बराबर। और इस फिल्म की भी जो बेसिक थीम है, आ, फिल्म यही दिखाती है कि ये जो मन में यश मतलब बुद्धि में ये सारे विचार है, ऐसा उन्होंने दिखाया है। हमारे बुद्धि में सारे के सारे विचार किस प्रकार से हमें कंट्रोल करते हैं और हर एक वृत्ति का, हर एक विचार का, हर एक इमोशन का, भावना का, वृत्ति का उन्होंने अलग अलग कैरेक्टर यहाँ पर बनाया है। जैसे कि पहले पार्ट में 5 मुख्य पात्र उन्होंने हमारे सामने रखे थे, सुख, दुख, भय, उसके बाद में क्रोध और डिस्गस्ट, घिन आना। हालांकि डिस्गस्ट कोई बहुत मुख्य वृत्ति नहीं है, उसकी जगह पर चिंता या भय, शोक, लोभ, मोह, मद, मत्सर, इनमें से कोई भी एक वृत्ति वो ले सकते थे, परंतु यहाँ पर उन्होंने डिस्गस्ट, घिन आना, इसे एक मुख्य वृत्ति के रूप में इन 5 वृत्तियों को, इन 5 इमोशंस को, भावनाओं को उन्होंने पहले पार्ट में अलग अलग कैरेक्टर्स बना करके प्रस्तुत किया है। जैसे वो दिमाग में हर एक मनुष्य के बैठे हुए हैं और वो किस प्रकार से हम हमें कंट्रोल करते हैं, हमारे एक्शंस को, हमारे कर्मों को वो किस प्रकार से कंट्रोल करते हैं, ये वृत्तियाँ। हालांकि इन सब बातों को उन्होंने पश्चिमी दर्शन के अनुसार ही दिखाया है। पश्चिमी दर्शन यही कहता है कि ये सारी वृत्तियां मिलकर के हम बनते हैं, बराबर। परंतु वेदांत दर्शन पश्चिमी दर्शन से एग्जैक्टली अपोजिट है। वेदांत दर्शन कहता है कि ये वृत्तियां हमें नहीं बनाती है, ये वृत्तियां हम है ही नहीं, ये सारे विचार, ये सारी वृत्तियां तो बिल्कुल बहते हुए पानी की तरह पसार हो रही है। समुद्र में तरंग उठते भी है तो वो शांत हो जाते हैं। ये वृत्तियां आती है, चली जाती है, इनसे हम नहीं बनते हैं, ये हमें डिफाइन नहीं करती है वृत्तियाँ। वृत्तियों के हम दृष्टा है। तो वेदांत दर्शन और पश्चिमी दर्शन एग्जैक्टली अपोजिट है और ये पश्चिमी दर्शन के अनुसार ही अंततः फिल्म यही कहती है कि ये सारी वृत्तियां मिलकर के हम बनते हैं। परंतु फिर भी मुझे ये कंसेप्ट इसलिए पसंद आया क्योंकि कम से कम उन वृत्तियों को देखने की कला कि भाई है ऐसी ऐसी अलग अलग वृत्तियाँ हमारे अंदर है और हमें उन्हें देखना है। ये जो दृष्टा बनने की, वृत्तियों को देखने की जो कला है वो बहुत ही प्यारे तरीके से, बहुत ही सरलता से ये फिल्म बच्चों के सामने प्रस्तुत करती है। सबसे पहले पहले फिल्म की कहानी संक्षेप में थोड़ा सा मैं आपको बताता हूँ। तो रिले जो मुख्य पात्र है एक बच्ची का, सारे के सारे इमोशंस जो वृत्तियाँ है वो उसी के बुद्धि में उन्होंने दिखाई है। एक छोटी सी बच्ची है, मिनेसोटा एक छोटे से शहर में वो रहती है। वहाँ बहुत खुशहाल जीवन उसका, सब कुछ अच्छा चल रहा होता है। ये सारी जो सुख दुख भय, उसके बाद में क्रोध, घिन आना, ये सारी वृत्तियाँ उसे कंट्रोल कर रही है। उसके बुद्धि में अलग अलग ऐसे आइलैंड बने हुए हैं। एक पारिवारिक प्रेम का आइलैंड है, एक फ्रेंडशिप का आइलैंड है, एक हॉबी का जो हमारे छंद होते हैं उन उसका आइलैंड, ऐसे पांच अलग अलग आइलैंड बने हुए हैं। एक दिन अचानक से उनके पिता, रिले के पिता की नौकरी बदल जाती है। वो दूसरी जगह पर जाकर के सैन फ्रांसिस्को में जाकर के रहने लग जाते हैं। और वहाँ एक बहुत ही मतलब यहाँ पर बहुत अच्छा खासा बड़ा घर था उनका मिनेसोटा में, छोटे से शहर में, परंतु सैन फ्रांसिस्को में जाने के बाद में एक बहुत ही पुराना सा घर उन्हें वहाँ पर जाकर के रहना पड़ता है, जो बिल्कुल भी अच्छा नहीं था। जब रिले वहाँ पर जाती है तो उसे बिल्कुल भी वो जगह पर पसंद नहीं आती, वो घर भी पसंद नहीं आता। जो उसका पुराने घर का जो सामान था वो भी वहाँ पर नहीं पहुँचा है अभी। वो जिस ट्रक में आने वाला था वो टेक्सास चली गई है, दूसरी जगह पर चली जाती है, तो वो आने में भी अभी कई सप्ताह लगने वाले हैं। तो इस कारण से वो पूरी तरीके से अंदर से दुखी हो जाती है, गुस्सा बढ़ने लगता है, माता पिता पर क्रोध करने लग जाती है, चिड़चिड़ करने लग जाती है, स्कूल में भी उसका मन नहीं लगता, पूरी तरीके से अंदर से वो एक प्रकार से टूटने लग जाती है। और ऐसे में फिर जो सुख और दुख, जॉय और सैडनेस, ये दो अलग अलग जो वृत्तियां हैं, वो उसे फिर से आ, उसके दुख को, उन, उसकी चिंता को दूर करने का वो प्रयास करने लगते हैं अंदर ही अंदर, और फिर वो उस जर्नी पर निकल जाते हैं, सुख और दुख वो दोनों वृत्तियाँ। इधर फिर जो घिन आना या भय या क्रोध, ये जो तीन वृत्तियां हैं वो अभी रिले को कंट्रोल करने लगते हैं। और जब हम भय में, क्रोध में, भय और क्रोध ये जब हमारे बुद्धि को कंट्रोल करते हैं तब हम कैसे गलत निर्णय लेते हैं, ये बहुत बढ़िया तरीके से उन्होंने पहले पार्ट में दिखाया है। जब भय और क्रोध उसे कंट्रोल करने लग जाते हैं तब एक दिन अचानक से वो घर से घर छोड़कर जाने का निर्णय लेती है कि नहीं रहना यार, मुझे माता पिता के साथ नहीं रहना, मैं तो फिर से अपने वापस मिनेसोटा जा रही हूँ, पेरेंट्स को छोड़ करके जा रही हूँ, मुझे घर से भागना है। और वो घर के घर छोड़कर भागने में चली चली जाती, निकल जाती है, बस में भी बैठ जाती है। और फिल्म बहुत सुंदरता से दिखाती है कि जब क्रोध हमारी हमें कंट्रोल करने लग जाता है, क्रोध हम पर जब हावी हो जाता है, तो किस प्रकार से हम गलत निर्णय लेते हैं जीवन में। तो जब कभी भी हमें कोई, हम भय में हो, शोक में हो, चिंता में हो, क्रोध में हो, तो ऐसे समय में कभी भी कोई निर्णय, महत्वपूर्ण निर्णय कम से कम नहीं लेना चाहिए, उन वृत्तियों को पसार होने देना चाहिए। ये बहुत प्यारी सी बात ये फिल्म आ, सामने रखती है। माता पिता का जो संघर्ष है या फिर उनका जो बलिदान है उसे भी बहुत मधुरता से, प्यारे तरीके से फिल्म बच्चों को सिखाती है।
एंडिंग में रिले भी उन, उसे अपने पेरेंट्स का, माता पिता का महत्व समझ में आता है। वो वापस बस से दौड़कर अपने माता पिता के पास वापस आती है। और इसके साथ ही एक और बहुत महत्वपूर्ण बात पहला पार्ट कहता है कि जीवन में दुखों का भी उतना ही महत्व है। जो सुखाकार वृत्ति, जो सुख का जो इमोशन उन्होंने दिखाया है ना, कैरेक्टर उन्होंने जो दिखाया है, वो पूरी फिल्म में ये सोच रहा होता है पहले पार्ट में कि भाई ये दुख ना, इसकी कोई आवश्यकता नहीं है, ये तो होना ही नहीं चाहिए, दुख दुख का कोई इमोशन ही नहीं होना चाहिए। तो एक जगह पर तो वो दुख को पीछे छोड़कर, <laughs> उस कैरेक्टर को पीछे छोड़कर वो निकल भी जाती है, सुख जो जॉय है ना वो निकल जाती है आगे। परंतु बाद में उसे पता चलता है कि जीवन में दुखों का भी महत्व होता है, क्योंकि दुख जब आता है तो वो सुख देकर ही जाता है। ये बेसिक सी बात है, हमने सत्संग, मैंने तो कम से कम सत्संग में, मेरे गुरुदेव के सत्संग में ये बातें देख सुनी हुई है। जब भी मैं वेदांत दर्शन की बातें हमेशा सत्संग में गुरुदेव बताते थे कि सुख दुख ये जीवन के दोनों पहलू है, और जब दुख आता है तो वो सुख दे करके ही जाता है। जीवन में दुखों का भी, विघ्न बाधाओं का भी, कष्टों का भी, प्रतिकूलताओं का भी उतना ही ज़्यादा महत्व होता है। और एक ये सीन के माध्यम से उन्होंने ये दिखाया कि बचपन में एक जगह पर उसे बहुत दुख हुआ था रिले को, वो हॉकी में ठीक से खेल नहीं पाई थी, दुखी हो गई थी, वो बैठ जाती दुखी होकर के साइड में। फिर उसके माता पिता आते हैं, उसको समझाते हैं, प्यार से अपने पास में लेते हैं। तो उस समय कितनी खुशी, कितनी प्रसन्नता रिले को हुई थी। तो वो जो दुख आया था ना, उस कारण से ही बाद में कैसे उसके जीवन में सुख आया, माता पिता का प्रेम उसके जीवन में आया। ये बात उन्होंने दिखाई कि दुख भी आता है तो वो सुख देकर ही जाता है, और जब सुख आता है तो वो दुख देकर के जाता है। <laughs> तो दुख जब आए तब तो उल्टा खुश होना चाहिए कि चलो हाँ, एक दिन के बाद, दो दिन के बाद, चार दिन के बाद ये सुख दे करके ही जाएगा ये दुख। तो ये बहुत प्यारी बात है, पहले पार्ट में उन्होंने बच्चों को समझने की दृष्टि से बहुत सरलता से ये बातें दिखाई है। अब आते हैं सेकंड पार्ट पर। सेकंड पार्ट भी पहले पार्ट की तरह केवल डेढ़ घंटे का ही है। आ, दूसरे भाग में, सेकंड पार्ट में उन्होंने चार और इमोशंस को इंट्रोड्यूस कराया है। सबसे मुख्य तो है एंग्जाइटी, बेचैनी, उसके बाद में लज्जा, आ, उसके बाद जलन और आलस। <laughs> ये चार मुख्य वृत्तियां उन्होंने सेकंड पार्ट में दिखाई है। इनमें से एंग्जाइटी सबसे मुख्य दिखाई है, चिंता, बेचैनी, भय, भय तो नहीं कह सकते, चिंता या बेचैनी हम कह सकते हैं। तो वो रिले को अभी कंट्रोल करने लग गई है। अभी वो बड़ी हो गई है, हाई स्कूल जाने वाली है, और उसकी जो दो बहुत अच्छी मित्र यहाँ पर बनी हुई है, वो दोनों भी बहुत ऐसे सीधे साधे कपड़े पहनने वाले हैं, रिले भी और उसकी वो दोनों फ्रेंड्स भी सीधे साधे कपड़े पहनते हैं, मिडिल क्लास फैमिली से है, और कुछ बहुत ताम झाम, बालों को कलर करना, बहुत अपने आप को सो कॉल्ड कूल दिखाने का प्रयास करना, ऐसा कुछ भी नहीं है। रिले और उसके दो फ्रेंड्स है, वो बहुत सरलता से, सिंपल तरीके से अपना वो जीवन, रहन सहन भी उनका बिल्कुल सादा होता है।
पर जब वो हाई स्कूल जाने लगती है रिले, तो उसे पता चलता है कि उसकी ये जो दोनों फ्रेंड्स हैं वो उसे छोड़ करके जाने वाली है। तो ये एक उसको बात बहुत अंदर से चुभ जाती है, दुख देने लगती है। और फिर नए हाई स्कूल में जाने के बाद में वहाँ पर जो हॉकी की टीम है उनके साथ घुलने मिलने के लिए फिर वो उन लड़कियों की तरह बनने का प्रयास करती है जो लड़कियाँ थोड़ा अपने आप को कूल दिखाने के लिए बालों को कलर करना, थोड़ा एडवांस मॉडर्न वगैरह वो दिखाने का प्रयास करती है। तो रिले अपने आप को उनकी तरह ढालने का प्रयास करती है और उसकी जो दो सबसे अच्छी दोस्त है, जो बिल्कुल सीधा साधा जीवन उसकी तरह जी रहे होते हैं, सीधे साधे कपड़े वो पहनते हैं, वो उनसे दूर होने लग जाती है। वो उन्हें ख़राब लगने लग, रिले को वो दोनों फ्रेंड्स जो उसकी अच्छी मित्र होती है वो ख़राब लगने लग जाती है। और वो जो कूल, सो कॉल्ड कूल नई लड़कियां हैं ना, वो उनकी तरफ अट्रैक्ट होने लग जाती है, वो उनसे आ, उनकी तरह अपने आप को बनाने का वो प्रयास करने लग जाती है। और इस ये सब कुछ जो एंग्जाइटी है, जलन है, ये जो नई वृत्तियाँ उसके अंदर बनी है वो उसे अभी कंट्रोल कर रही है, वो उस पर हावी हो गई है और उस कारण से वो गलत निर्णयों पर गलत निर्णय लेने लग जाती है, बहुत सारे गलत निर्णय वो लेती है। और फिर एंडिंग में फिल्म यही बताती है, यही सिखाती है रिले को कि ये अपने आप को बाहर से बदलने का प्रयास करना, सो कॉल्ड कूल दिखाने का प्रयास करना, इसकी अपेक्षा जो सीधा साधा जीवन वो जी रही थी, उससे जो उसकी जो दो सबसे अच्छी फ्रेंड्स थी उनका महत्व उसे पता चलता है और बाहरी दिखावे से वो दूर हो जाती है। तो सेकंड पार्ट का भी जो मैसेज था बहुत बहुत ज़्यादा प्यारा था। हालांकि फिल्म के एंडिंग में फिर से वही उन्होंने पश्चिमी दर्शन वाली बात कही है कि ये सारी की सारी वृत्तियाँ मिलकर ही हम बनते हैं और जब वृत्तियों के साथ हम जुड़ते हैं ना, फिर तो मन कहाँ पर भटका कर लेकर के जाएगा उसका कोई अंत नहीं होता। ये बात भले ही आपको अभी छोटी लग रही हो, पर इस पर आप सूक्ष्मता से विचार करना। आज पश्चिमी देशों में आप देख लीजिए 80 प्रकार के सेक्सुअल प्रेफरेंसेस, 50 प्रकार के या पता नहीं 100 प्रकार के फोबियाज खोज करके रखे हैं। कहीं पर भी किसी के मन में कोई वृत्ति आ गई तो उसको एक अलग फोबिया का नाम दे दिया, किसी पर्टिकुलर चीज़ से थोड़ी देर के लिए डर लग गया तो उसको एक अलग फोबिया का नाम दे दिया, उसकी पूरी की पूरी आइडेंटिटी ही उस नाम से उन्होंने वहां पर समाप्त कर दी कि तुम्हें ये फोबिया और तुम ये हो। 80 प्रकार के सेक्सुअल प्रेफरेंसेस, किसी के मन में कोई कोई आकर्षण वासना बन गई, उसको एक अलग सेक्सुअल प्रेफरेंसेस का प्रेफरेंस का नाम दे दिया और फिर ये वासना तो बदलती जाती है। तो फिर रोज वासना बदलने का भी एक अलग सेक्सुअल प्रेफरेंस उन्होंने बना दिया कि भाई ये एक ऐसा सेक्सुअल प्रेफरेंस है जिसमें रोज उसकी आकर्षण, उसकी इच्छा, उसकी क्या कहे <laughs> अट्रैक्शन रोज बदल रहा है, तो उसका भी एक अलग सेक्सुअल प्रेफरेंस बना दिया। तो ये जो वेस्टर्न फिलोसॉफी है, वेदांत, पश्चिमी जो दर्शन है, वो मनुष्य को अंदर से तोड़ देता है, खोखला कर देता है और ज़्यादा पतन में गिरा गिराता ही चला जाता है। क्योंकि जब आप एक वृत्ति से अपने आप को अपने आप को अपनी आइडेंटिटी ही वहाँ पर आप समाप्त कर देते हैं ना कि मैं ये हूँ, मेरा ये सेक्सुअल प्रेफरेंस है, मेरा मुझे ये फोबिया है, मैं यहाँ तक हूँ, मैंने अपनी पूरी की पूरी मेरा एग्जिस्टेंस उस शब्द तक मैंने समाप्त कर दिया। मतलब अपनी वृत्तियों के साथ में जोड़ा ना अपने आप को। वेदांत दर्शन इससे एग्जैक्टली अपोजिट है। वृत्तियों से जुड़िए मत। विचार तो आते हैं चले जाते हैं, समुद्र में उठने वाली तरंगों की तरह। आज एक वृत्ति है तो कल दूसरी आएगी, तो परसों तीसरा विचार आ जाएगा। वृत्तियों से जितना जोड़ेंगे उसका उतना ही उनका महत्व बढ़ता जाएगा। उनसे जुड़िए मत, पसार होने दीजिए, बहते हुए पानी की तरह सब पसार हो रहा है। वृत्तियाँ, आज किसी बात का दुख है तो कल उतना नहीं रहेगा, दो दिन बाद उतना नहीं रहेगा, दो महीने बाद तो वो बात याद भी नहीं रहेगी। आज आज आप जिस चिंता में हैं, तो जितना जल्दी उन बातों को हम छोड़ देते हैं, पसार होने होने देते हैं ना, उतना जल्दी हम जीवन में आगे बढ़ पाते हैं। तो वृत्तियों से जुड़िए मत, ये वृत्तियाँ हमें नहीं बनाती है, हम तो वो चैतन्य अमर आत्मा है, ये वृत्तियाँ हम नहीं हैं। ये वेदांत दर्शन का बेसिक है। तो बहुत सारी बातें फिल्म अच्छी कहती है, लगभग 95% <laughs> बातें पहला और दूसरा पार्ट बिल्कुल वो सही बातें ही कहते हैं। और बच्चों को ये जो मन में वृत्तियाँ उठती है उनको देखने की कला बहुत ही प्यारे तरीके से फिल्म बताती भी है। हालांकि एंडिंग में थोड़ी बहुत बातें वो अपने फिलोसॉफी के अनुसार वो बताते हैं, वो एक अलग बात है, परंतु ओवरऑल कंसेप्ट मुझे पसंद आया। मैसेज भी दोनों ही फिल्म में बहुत प्यारा देती, विशेषतः मुझे पहला पार्ट इसका ज़्यादा पसंद आया। जहाँ पर माता पिता का बलिदान, जीवन में कई बदलाव, कभी बदलाव आता है, कोई जगह हमें छोड़कर जानी पड़ती है, एक जगह से दूसरी जगह हम चले जाते हैं, तो आसक्ति नहीं होनी चाहिए, बदलाव को हमें एक्सेप्ट करना चाहिए। भाग भाग कर हम कहाँ तक भागेंगे? यहाँ कोई प्रॉब्लम है, परिवार से प्रॉब्लम है, पड़ोसी से प्रॉब्लम है, किसी पर्टिकुलर काम में प्रॉब्लम है, बॉस से प्रॉब्लम है, हाँ, तो वहाँ से छोड़कर दूसरी जगह चले गए, तीसरी जगह चले गए, चौथी जगह चले गए, तो वहाँ पर भी कोई ना कोई प्रॉब्लम आएगा ही ना। भाग भाग कर हम कहाँ तक भागेंगे? चलिए, पर्सनली मुझे दोनों ही फिल्में बहुत पसंद आई और आप बिल्कुल दिखाना चाहें तो बच्चों को दिखा सकते हैं। मैं Inside Out 1 और 2 दोनों ही पार्ट्स को 9 आउट ऑफ 10 स्टार्स दूंगा। पेरेंटल गाइडेंस की ऑब्वियसली कोई भी आवश्यकता नहीं, बच्चों की फिल्म है, बिल्कुल परिवार के साथ, बच्चों के साथ आप इसे देख सकते हैं। बाकी जिन मित्रों ने इसका पहला और दूसरा दोनों पार्ट्स देखे हैं, या जो भी आपने अगर पहला पार्ट भी देखा हो तो आपका अनुभव कैसा रहा, आपको वो फिल्म कैसी लगी और मैंने जो बातें बताई उस पर आपके विचार क्या है, मुझे आप नीचे कमेंट में अवश्य बताना। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।